Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे 8th standard का science lesson number 15 sound, इस लेसन का सेकेंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट तो ऑलरेडी आपको मिल जाएगा चैनल पे क्योंकि ऑलरेडी अपलोड किया है। तो सबसे पहले तो फर्स्ट पार्ट को देखिए, तब आपको sound, sound कैसे प्रोड्यूस होता है, अ, उसके बाद ट्यूनिंग फॉर्क जो होता है वहाँ पे किस तरीके से वेव्स बनती है। Then उसके बाद हमने देखा था कि मीडियम, sound प्रोपेगेट करने के लिए मीडियम कितना इंपॉर्टेंट होता है, उसके लिए हमने एक्सपेरिमेंट देखा था। और जब sound प्रोड्यूस होता है, मीन्स उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है sound वेव्स की, वो किस तरीके से हम लोग देखते हैं कि कॉम्प्रेशन होता है, रेयरफैक्शन होता है, जिसके कारण वो हमें फ्रीक्वेंसी दिखाई देती है। उसके बाद हमने देखा था कि पर सेकेंड जितनी वेव्स हमें दिखाई देगी या फिर जितनी कॉम्प्रेशन एंड रेयरफैक्शन होता है उतनी ही फ्रीक्वेंसी आपको, अ, उस ऑब्जेक्ट की दिखाई देगी। तो 1 सेकेंड में जितने, अ, वहाँ पे क्या होते हैं sound वेव बनती है, उतने हर्ट्ज हम उसे क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी को मेजर करते हैं हर्ट्ज में। 1 सेकेंड में अगर 1 साइकिल कंप्लीट होता है तो 1 हर्ट्ज उसकी फ्रीक्वेंसी होती है, ऐसे हमने देखा था। तो देखिए नेक्स्ट आपको दिया है, अगेन आपको क्या किया है, यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट दिया है। यहाँ पे आपको करना क्या है, 6 टू 7 ग्लास के जो कप होते हैं उनको आपको लेना है, उसमें पानी डालना है। लेकिन कैसे कि अगर फर्स्ट आपका, अ, कप है तो उसमें अगर आपने 10 मिली, अ, मिलीलीटर, 10 एम एल अगर वाटर लिया है, उसके आगे का रहेगा उसमें आपने 20 लिया या फिर 10, 20, 30, 40, 50 मिलीलीटर ऐसे करके अगर आपने कप के, कप में पानी डाला है, मीन्स आपको करना क्या है, यहाँ पे वाटर लेवल जो है, अ, फर्स्ट कप से बाद के जो कप आएँगे उनमें इंक्रीज करते जाना है आपको वाटर लेवल। उसके बाद आपको करना क्या है कि एक पेंसिल लेना है और हर एक कप पे आपको स्ट्राइक करना है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड ऐसे करके स्ट्राइक करते हुए जाना है। तो आपको वहाँ पे जो sound सुनाई देगी वो डिफरेंट आएगी। हर एक कप पे आप जब पेंसिल बजाते हो तो जो sound प्रोड्यूस होगा वो आपको अलग सुनाई देगा। तो ऐसे क्यों होता है? क्योंकि देखिए हर एक कप में वाटर लेवल अलग है और जो बचा हुआ पार्ट होता है पानी के ऊपर का, वहाँ, वहाँ पे जो एयर कॉलम बनता है वो भी तो डिफरेंट आएगा, जिसके कारण जो वेव बनती है, जो कॉम्प्रेशन एंड रेयरफैक्शन जो वेव्स हमने देखी थी, फ्रीक्वेंसी जो होती है वो अलग-अलग आएगी, क्योंकि यहाँ पे एयर कॉलम है वो भी अलग है, वाटर लेवल भी अलग है, तो उसके लिए जो sound प्रोड्यूस होती है वो भी आपको डिफरेंट सुनाई देगी। देखिए the water level in each glass is different, the height of the air column in each glass is also different, therefore the frequency of sound generated by each, each glass cup will also be different. आपको यहाँ पे कांच के कप लेने हैं, तो देखिए जितना हम पानी लेते हैं उसके ऊपर का जो हिस्सा रहेगा वो एयर कॉलम रहेगा, मीन्स वहाँ पे एयर प्रेजेंट है। तो हर एक ग्लास में अगर वाटर का लेवल अलग है तो वहाँ पे एयर कॉलम भी डिफरेंट होगा, जिसके कारण जो वेव बनेगी कॉम्प्रेशन एंड रेयरफैक्शन की वो भी अलग होगी, उसकी फ्रिक्वेंसी अलग हो जाएगी। इसके लिए हर एक कप में जो sound प्रोड्यूस होगी, जनरेट होगी, वो अलग आएगी।
यहाँ पे आपको रीज़न समझ में आया कि क्यों डिफरेंट है, क्योंकि वहाँ पे जैसे कि हम क्या कहते हैं डेंसिटी या फिर प्रेशर जो होगा या फिर एयर कॉलम ही डिफरेंट है, मीन्स जो वेव बनेगी, जो फ्रीक्वेंसी वहाँ पे आएगी हर एक कप की वो अलग आएगी, इसके लिए sound भी वहाँ पे अलग आएगा। And app for measurement of sound frequency में भी अवेलेबल ऑन सेलफोन्स। तो आजकल तो सेलफोन पे हर ऐप मिल जाता है आपको, तो sound फ्रीक्वेंसी मेजर करने का ऐप भी आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो कि टीचर की हेल्प लेके या फिर पेरेंट्स की हेल्प लेके आप मेजर करते हो फ्रीक्वेंसी को। हर एक कप कप के ऊपर आप sound प्रोड्यूस करोगे तो उसके बाद आप मेजर कर सकते हो उस फ्रीक्वेंसी को अपने सेलफोन पे, तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली। वो अगर आप चार्ट बनाते हो, अगर आपने सिक्स कप लिए हैं, हर एक कप का आप मेजर करोगे तो वहाँ पे आपको वेरिएशन दिखाई देगा। अगर आप फ्रीक्वेंसी वहाँ पे क्या करोगे, मेजर करोगे बाय यूजिंग this app. जो भी ऐप होगा किसके लिए, फ्रीक्वेंसी को मेजर करने का जो ऐप होगा उसे आपको पता चल जाएगा। Do you observe any relation between the frequency of generated sound and height of the air column in the glass cup? Obviously, uh, air column अलग आएगा तो जो अगेन वही यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आएगा जो मैंने दिया कि एयर कॉलम अलग है तो वहाँ पे होने वाले कॉम्प्रेशन रेयरफैक्शन का जो वेव्स बनता है फ्रीक्वेंसी का वो अलग आएगा, इसके लिए वहाँ पे क्या आएगा, उनकी जो sound प्रोड्यूस होगी वहाँ पे वो अलग आएगी। This is your simple जल तरंग, उसे जल तरंग भी कहा जाता है। Can this experiment be perform with stainless steel pots of different sizes? क्या स्टेनलेस स्टील के साथ आप कर सकते हो? तो आप ट्राई करके देखिए, घर हर किसी के घर में आपको कांच के बर्तन, स्टील के बर्तन मिल जाएंगे, तो आप कर सकते हो उसके साथ भी experiment. Sound and music. From the above activity it is clear that if the frequency of sound wave is change, different sound is produced. अगर फ्रीक्वेंसी चेंज होगी तो sound जो प्रोड्यूस होता है वो भी आपको डिफरेंट सुनाई देगा। Sound waves of different frequencies produce different sound notes. Notes क्या होते हैं? देखिए आपने म्यूजिक में ये सुना होगा कि जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं, म्यूजिक सीखते हैं तो उन्हें पता होगा नोट्स वगैरह क्या होता है। In the field of music various musical instrument are use for creation of sound notes. अलग अलग sound नोट्स होते हैं कि कहीं पे थोड़ा सा कम आवाज़ आता है, जैसे कि सारे गम प ध नि सा जो हम लोग बोलते हैं तो बोलते समय जो नोट्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। This includes instruments like a sitar, violin, guitar, which use string for production of sound. जैसे कि गिटार है, गिटार सबको पता है, तो उसमें स्ट्रिंग लगे होते हैं, तो वो स्ट्रिंग को हम क्या करते हैं, हमारे उंगली से बजाने के बाद या फिर उन्हें वाइब्रेट करने के बाद जो sound प्रोड्यूस होती है उसके कारण वो आवाज़ आती है हमें गिटार की। तो हर एक जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसकी क्या होगी यहाँ पे फ्रीक्वेंसी अलग अलग आएगी उनकी, या फिर वाइब्रेशंस अलग अलग होते हैं, तो इसके लिए उनका जो sound प्रोड्यूस होगा वो भी क्या आएगा, अलग आएगा। अभी देखिए नेक्स्ट, अगर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जैसे कि लाइक फ्लूट, शहनाई आपने सुना होगा, तो बांसुरी जो होती है तो उसमें तो स्ट्रिंग नहीं होते हैं, तो उसमें क्या होता है, छोटे छोटे होल्स होते हैं। तो जब हम एयर ब्लो करते हैं मुंह से, हम बांसुरी में तो वो एयर पास होती है पाइप के थ्रू। उसके बाद उसके ऊपर जो होल बने होते हैं उसके ऊपर क्या होती है हमारी उंगलियाँ। तो जैसे जैसे हम उंगली को वो होल, होल को दबा देंगे तो आवाज़ अलग आएगा। उसके बाद जैसे हमारा मूवमेंट होगा हाथ का उन पाइप के ऊपर, होल्स के ऊपर, तो आपको sound जो है अलग अलग दिखाई देगा। मीन्स जो एयर हमने ब्लो की है पाइप के अंदर, उसी एयर के कारण वहाँ पे वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं और फिर हमें क्या सुनाई देती है, आवाज़ सुनाई देती है। In string based instrument, the frequency of vibration of the string is changed by changing the tension on the string and by changing the vibrating length of the string using fingers. Means क्या, देखिए जैसे कि गिटार होता है उसमें क्या होती है, तारें लगी होती है, तो तार के ऊपर जो टेंशन होता है, जैसे कि अगर बहुत ज़्यादा हम टाइट कर देंगे तो उसके ऊपर टेंशन बढ़ जाएगा, फिर आप उसे वाइब्रेट करोगे तो sound अलग आएगा, थोड़ा सा आप लूज़ कर दोगे उसके बाद जो स्ट्रिंग रहेगी उसका टेंशन कम हो जाएगा, तब आप बजाते हो उसे तो उसके बाद जो sound प्रोड्यूस होगी वो अलग आएगी। इसे क्या कहा जाता है, डिफरेंट नोट्स कहा जाता है, या फिर डिफरेंट लेंथ को यूज़ करते हो। ऊपर वाले हिस्से में अगर आपने बजाना है या फिर उसके बाद मिडल में नीचे, तो ऐसे उनकी लेंथ होती है, तो उसके कारण जो है नोट्स डिफरेंट डिफरेंट आपको सुनाई देते हैं। In musical instrument like a flute, उसमें क्या होता है, जैसे मैंने पहले ही बोला कि जो होल्स होते हैं उनको ओपन क्लोज करना किस तरीके से करना है, कौन से लेंथ तक जो होल्स है वहाँ पे करना है, कौन से एयर कॉलम कॉलम तक आपको वो यूज़ करना है, उसके ऊपर डिपेंड होता है। जो भी फ्रीक्वेंसी या फिर वेव्स जो क्रिएट होती है उसके ऊपर ये डिपेंड होगा कि किस तरीके का sound वो प्रोड्यूस करेगा, जनरेट करेगा, या फिर जो नोट्स होते हैं हाई एंड लो वो वहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि साइड में आपको दिया है do you know में what are the frequencies of musical notes, तो सारे गम प धनी जो हम बोलते हैं, तो इनके नोट्स क्या है, जैसे कि सा की है फ्रीक्वेंसी क्या होती है 256, मीन्स फ्रीक्वेंसी जैसे कि हमने पहले देखा था फ्रीक्वेंसी मीन्स क्या कि वन सेकेंड में कितने साइकिल्स वो कंप्लीट करेगा कॉम्प्रेशन एंड रेयरफैक्शन के। तो सा को लगते हैं 256, रे को 280 है, ग का 312 है, मा का 346, पा का 384, ध का 426 और नी का है 480। इसीलिए सारे गम पते बोलते बोलते क्या होगा, देखिए स्टार्टिंग में वॉइस जो है आपको कम आएगी और लास्ट तक जाते हुए क्या होगा, ये फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। तो जो म्यूज़िक सीखते हैं उन्हें आसानी से ये समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे पिक्चर्स दिए हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के, तो आपको डिस्कस करना है, आइडेंटिफाई करना है कि कौन से आपको यहाँ पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दिए हैं और उनके sound किस तरीके से प्रोड्यूस होते हैं। जैसे कि अभी हमने देखा सितार, शहनाई है, उसके बाद तबला है। तबला देखिए सरफेस होता है, उसके ऊपर वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं। जब हम लोग हाथ से बजाते हैं तो वो वाइब्रेशन क्रिएट करता है उसके ऊपर, जो तबले का सरफेस होगा उसके कारण sound प्रोड्यूस होता है। तो ईजिली आप आइडेंटिफाई कर सकते हो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन से हैं। और नेक्स्ट आपको दिया है कि जो ऐप मैंने बोला था कि जिसके कारण आप फ्रीक्वेंसी मेजर कर सकते हो, तो उसके थ्रू आप क्या करोगे, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी चेक कर सकते हो हर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का। अगर आपके स्कूल में है तो आप टीचर्स, हेल्प ले सकते हो टीचर की और वो आपको हेल्प कर सकते हैं कि किस तरीके से फ्रिक्वेंसी चेंज होती है हर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की। नेक्स्ट है sound produce by human. Human जो sound प्रोड्यूस करते हैं, हम लोग बोलते हैं या फिर सिंगिंग करते हैं, तो वो sound किस तरीके से प्रोड्यूस होती है? तो देखिए आपको करना क्या है, जब हम लोग हमिंग sound मीन्स जैसे कि हनी भी करती है देखिए, या फिर बीज करती है, तो वो sound अगर आप करोगे तो उस समय अगर आप अपना फिंगर थ्रोट के ऊपर रखते हो तो आपको वाइब्रेशन सुनाई देते हैं। या फिर आप जब ज़ोर ज़ोर से बोलते हो ना, उस समय भी आप उंगली रख के देख देखिए अपने थ्रोट के ऊपर, आपको फील होगा कि वाइब्रेशंस होते हैं हमारे गले के यहाँ पे, थ्रोट के यहाँ पे। तो यहाँ पे किस तरीके से sound प्रोड्यूस होता है? Sound is produce in the larynx, जैसे कि वोकल कॉर्ड्स होते हैं, वॉइस बॉक्स होता है, ये आपने सिक्स सेवेंथ में भी पढ़ा है। While swallowing food, we can feel with our finger a hard bump that seems to move. This is nothing but larynx. तो जो मूव होते हुए हमें दिखाई देता है थ्रोट के यहाँ पे, तो वो क्या होता है एक्चुअल में लैरिनेक्स होता है। एज शोन इन फिगर, जैसे कि यहाँ पे आपको पूरा दिया है कि at the upper end of the wind pipe आपको दिया है, टू वोकल कॉर्ड्स यहाँ पे दिए हैं। Are stretched across the voice box or larynx in such a way that it leaves a narrow slit between them to passage of air. तो यहाँ पे जो आपको दिया है, देखिए डायग्राम में दिया हुआ है सब कुछ, तो यहाँ पे नोज के थ्रू जो ये कैविटी होती है हमारी, यहाँ से एयर क्या होती है, यहाँ पे पास होती है, और एयर ही यहाँ पे क्या काम करती है, हमारे sound प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। जैसे कि वोकल कॉर्ड है, ट्रैकिया आपको दिखाई दे रहा है, एसोफेगस, तो ये बाद बाद की जो बातें हैं वो हम नहीं देखेंगे, सिर्फ वोकल कॉर्ड्स एंड sound कैसे प्रोड्यूस होता है। तो वोकल कॉर्ड्स जो होते हैं यहाँ पर एयर जाने के बाद जो वाइब्रेशंस होते हैं उनके कारण क्या होती है, sound प्रोड्यूस होती है। When the lungs force air through the slit, the vocal cords vibrate. तो वोकल कॉर्ड्स के यहाँ से जो स्लिट होती है वहाँ से एयर पास होती है, जिसके कारण जो है वाइब्रेशंस होते हैं और वाइब्रेशंस होने के कारण जो है sound प्रोड्यूस हो पाती है। Muscles attach to the vocal cords can make the cords tight और लूज। कि जैसे हमने देखा था स्ट्रिंग्स को अगर हम टाइट करेंगे तो sound अलग आती है, लूज करेंगे तो अलग आता है। उसी तरीके से हमारे कॉर्ड्स के अराउंड, वोकल कॉर्ड्स के अराउंड जो मसल्स है वो टाइट है तो आवाज़ अलग आती है, लूज है तो आवाज़ अलग आएगी। When the vocal cords are tight and thin, the type और quality of voice is different. तो जिस तरीके से अगर गला बैठता है तो उस समय देखिए कैसे अलग ही आवाज़ आती है, या फिर देखिए किसी का आवाज़ जो है काफ़ी सुंदर होता है, इजीली हम लोग आ, क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं, इतनी अच्छी आवाज़ होती है। लेकिन कुछ लोगों की आवाज़ जो है अच्छी नहीं होती है, ये वो भी रीज़न अलग होता है। लेकिन यहाँ पे क्या दिया है कि वोकल कॉर्ड्स के अराउंड जो भी मसल्स है वो अगर टाइट है या फिर थिन है, उसके अकॉर्डिंग हमारी वॉइस की क्वालिटी होती है। Take a two rubber strips out of an unused bicycle tube. Bicycle tube के दो रबर स्ट्रिप आपको लेने हैं, उसको आपको एक जगह पे प्लेस करना है और दोनों के बीच में थोड़ी सी जगह रखनी है। तो उस जगह से जब आप एयर ब्लो करोगे वहाँ पे तो आपको एक अलग सा sound सुनाई देगा, या फिर रबर जैसे देखिए रबर के ऊपर थोड़ा सा मारते हो तो वो वाइब्रेशंस आपको दिखाई देती है। तो उसी तरीके से हमारे जो वोकल कॉर्ड्स है वहाँ पर भी वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं कि हम लोग नोज़ के थ्रू जो एयर लेते हैं तो एयर अंदर जाने के बाद, उस स्लिट के अंदर जाने के बाद क्या होते हैं, वाइब्रेशंस वोकल कॉर्ड्स में होते हैं और जिनके कारण फिर sound प्रोड्यूस होता है। तो सिमिलरली जो लैरिनेक्स, ह्यूमन लैरिनेक्स है, वहाँ पर सिमिलर ये जैसे कि हमने देखा कि जो रबर की पट्टियाँ होती है तो दोनों के बीच में अगर sound एयर ब्लो करोगे तो sound प्रोड्यूस होता है। क्यों? क्योंकि दोनों भी जो स्ट्रिप्स है वो वाइब्रेट होंगी और उसके कारण फिर sound प्रोड्यूस होगा। तो सेम ऐसे लैरिनेक्स में भी होता है और उसी कारण हम लोग बोलते हैं या फिर सिंगिंग करते हैं तो आवाज़ हमें सुनाई देती है। Vocal cords are 20 centimetre in length in male और फीमेल में होती है 15 सेंटीमीटर और छोटे बच्चों में उससे ही भी कम होता है। इसके लिए देखिए मेल की आवाज़ थोड़ी सी आपको आ, क्या होगी यहाँ पे सॉफ्ट नहीं, थोड़ी सी हार्ड सी लगती है, फीमेल की थोड़ी सी सॉफ्ट होती है और बच्चों की तो बहुत ही ज़्यादा स्वीट हमें लगती है क्योंकि वो वोकल कॉर्ड्स के कारण होता है। Produce a sound bow bow just like a dog barking and meow meow just like a cat. Carefully notice the tension on the vocal cord. जब हम लोग इस तरीके से sound प्रोड्यूस करते हैं अलग अलग, कोई हार्ड ऐसा sound होगा तो तब हमारे गले में थोड़ी सी तकलीफ होती है। अगर सॉफ्टली ऐसे एक ही सेंटेंस में आपको बोलना है अच्छे से तो फिर आप इजीली बोल पाओगे। लेकिन कोई गाना आपको बोलना है जिसमें वो होता है ना हाई नोट्स एंड लो जो म्यूज़िक में आता है, तो उस तरीके से अगर आप करने जाओगे तो फिर आपका गला दुखता है। Sound generation by loud speaker. Loud speaker में किस तरीके से sound जो है प्रोड्यूस होता है, तो यहाँ पे आपको डायग्राम दिया है, उससे ही हम समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया है आपको, जो मैग्नेट है, परमानेंट मैग्नेट इस तरीके से लगा होता है और उसके बीच में यहाँ पे जो है ये एक कॉइल इसके अराउंड जो है फिट की जाती है। अभी देखिए मैग्नेट जो होते हैं उनके मैग्नेटिक फील्ड आपने देखा होगा सिक्स सेवन स्टैंडर्ड में भी, तो ये जो कॉइल है तो कॉइल के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे बन जाता है क्योंकि वो परमानेंट मैग्नेट के यहाँ पर लगी होती है। अभी ये काम कैसे करता है वो हम देखेंगे कि यहाँ पे माइक्रोफोन दिया है, जब भी यहाँ पे आवाज़ जो है अंदर जाती है माइक्रोफोन से तो उसके कारण क्या होगा कि जो मैग्नेट है, मैग्नेट भी और जो कॉइल है ये भी क्या होती है वाइब्रेट। जैसे कि हमने देखा था जो ट्यूनिंग फॉर्क देखा था उसके प्रॉन्ग जो थे वो कैसे हो रहे थे, मुँह इस साइड में, उसके बाद क्या होते थे आगे के साइड में, फिर पीछे बैक एंड फोर्थ होते थे। तो उसी तरीके से वाइब्रेशन, सेम वाइब्रेशन आपको कहाँ पर दिखाई देंगे, इस जो मैग्नेट है मैग्नेट के यहाँ पर दिखाई देंगे और जिसके कारण फिर जो है वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं और वही फिर आपको कहाँ पे सुनाई देते हैं, स्पीकर के बाहर। ये होती है स्क्रीन, जो स्पीकर का बाहर का हिस्सा होता है स्क्रीन, तो वहाँ पे ये क्या होती है, इस तरीके से वाइब्रेशंस आगे पास होते हैं और फिर हम सुन पाते हैं स्पीकर से। तो अगर आप जब भी स्पीकर से कोई गाना सुनते हो, जैसे कि आपको यहाँ पे दिया है देखिए, अगर आप गाना सुन रहे हो तो ये जो स्पीकर का हिस्सा होता है यहाँ पे आप हाथ रख के देखिए आपको वाइब्रेशंस फील होते हैं। क्यों होते हैं? तो यही वजह है कि इस तरीके से जो परमानेंट मैग्नेट है या फिर कॉइल है उस वो क्या होती है, मूव होती है। तो मूव होने के कारण वाइब्रेशंस होते हैं और वही sound फिर बाहर की तरफ क्या होता है, प्रोड्यूस होता है या फिर बाहर की तरफ जाता है जो हम लोग सुन पाते हैं।
At the coil moves the conical screen of the loudspeaker which is attached to the coil also moves back and forth. जो स्क्रीन होती है, स्क्रीन भी जो यहाँ पे दी हुई है ये स्क्रीन, ये भी क्या होती है, इस तरीके से मूव बैक एंड फोर्थ होती है, जिसके कारण sound बाहर की तरफ जाता है या फिर हमें सुनाई देता है। We have seen that due to back and forth motion of the prong of the tuning fork sound waves are produced. जैसे कि हमने पहले फर्स्ट पार्ट में देखा था कि ट्यूनिंग फॉर्क के जो प्रॉन्ग्स है वो मूव होते हैं, जिनके कारण वाइब्रेशंस होता है जो एयर में ए रीजन से बी रीजन में ट्रांसफ़र होता है और आगे जाके फिर उनके कॉम्प्रेशन एंड रेयरफैक्शन के वेव्स बनती है। तो सेम वही यहाँ पे दिखाई देगा आपको स्पीकर में भी, जो परमानेंट मैग्नेट है वहाँ पे वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं, स्क्रीन पे होते हैं और उसके बाद हमें sound सुनाई देती है। You can feel this vibration of loud speaker screen. जैसे मैंने बोला कि अगर आप हाथ रख के देखोगे तो आपको वहाँ पे वाइब्रेशंस क्या होती है, फील होती है। Loudspeaker are used in public places. However, as we have learned last year, if sound level is around 100 decibels, the sound can be harmful to us. Therefore, although the loudspeaker can generate very loud, loud sound, there must be limit on its loudness. 100 decibels से ज़्यादा अगर sound होती है तो फिर सुनना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। जैसे कि डीजे वगैरह लगते हैं या फिर कोई फेस्टिवल होता है उसमें स्पीकर्स लगाए जाते हैं, बड़ी बड़ी आवाज़ होती है वहाँ पे, तो हमारे कानों को तकलीफ होती है, क्योंकि अगर 100 डेसिबल से ज़्यादा sound आएगी तो फिर हमारे कानों में भी तकलीफ होती है। An app may be available on cell phones to measure the loudness of sound in decimal. तो आप यहाँ पे ऐसे ऐप भी आपको फ़ोन पे मिल जाएंगे जिसके कारण sound डेसिबल में आपको उसकी लाउडनेस क्या होगी मेजर कर सकते हैं आप। With the help of your teacher आप क्या कर सकते हो, ऐप को यूज़ कर सकते हो। अलग अलग जो लाउड स्पीकर होते हैं वहाँ का आप क्या कर सकते हो, मेजर कर सकते हो कि लाउडनेस कितनी है क्या है, और स्पीकर और आप कहाँ पे खड़े हो वो डिस्टेंस भी आप मेजर करके देख सकते हो। तो जो डिस्टेंस होगा उसके ऊपर भी डिपेंड होगा। अगर आप स्पीकर के एकदम करीब जाके बैठोगे तो फिर आपको ज़ोर से ही आवाज़ आएगी, अगर आप थोड़े से दूर जाके बैठोगे तो वहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो है अलग, sound लेवल जो है आपको अलग सुनाई देगी। We should take care that others are not disturb when we study sound and its production. अगर आपको गाना बोलना ही है तो ऐसे बोले कि आपके नेबर्स जो है डिस्टर्ब ना हो, आपके घर तक ही आवाज़ सुनाई देगी, इतना ही आप बोलोगे। Sound pollution is a major cause affecting the environment and social health. जैसे कि बेवजह लोग क्या करते हैं, हॉर्न बजाओ या फिर गाना घर खुद के घर में लगाते हैं, लेकिन sound इतना ज़ोर से लगाता है, लगाते हैं या फिर आवाज़ इतनी बड़ी होती है कि सारे लोगों को वो सुनाई देता है, जिसके कारण क्या होता है फिर साउंड पोल्यूशन होता है। Hence we should find ways to avoid sound pollution. जिसके कारण हमें क्या करना चाहिए कि किस तरीके से हम अवॉइड कर सकते हैं साउंड पोल्यूशन को, वो देखना चाहिए। तो देखिए इस लेसन में आपको sound क्या होता है, sound किस तरीके से प्रोड्यूस होता है, फिर वो ह्यूमन बॉडी में हो या फिर जो इंस्ट्रू म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हो या फिर कोई ऑब्जेक्ट हो, उसमें sound किस तरीके से प्रोड्यूस होता है, ये हमने काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे देखा है।